Hello friends, master mathematics में आप सभी लोगों का स्वागत है और लेक्चर नंबर वन हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो लेक्चर नंबर वन का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो क्या कहता है कि if one root of the equation x square plus p x plus twelve is equal to zero is four with the equation, ठीक है, मतलब इस वाली जो इक्वेशन का एक रूट तो दिया हुआ है कि फोर है, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो दो रूट होते हैं, तो एक रूट ऑलरेडी गिवन है। विद the equation, अब हमारे पास ये इक्वेशन है, अब जो ये वाली इक्वेशन है हमारे पास, इसके, इसके जो रूट है वो क्या है, इक्वल है। तो हमें फाइंड आउट करना है कि क्यू की क्या वैल्यूज़ हैं, हमारे पास ये ऑप्शंस दे रखे हैं। अब क्योंकि इसका ये एक रूट है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं इस इक्वेशन को, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को, ठीक है, एफ एक्स इसके इक्वल हो सकता है, ठीक है। अब क्योंकि अगर हम फोर यहाँ पे रखते हैं तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ज़ीरो हो जाएगा फोर पे, क्योंकि फोर इसका रूट है। और यहाँ पे फोर की अगर हम वैल्यू पुट कर दें तो four square p four plus twelve, ठीक है। अब इसको अगर हम सॉल्व कर लेंगे तो अकॉर्डिंगली अगर हम सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा हमारा, ठीक है, फोर से कट आउट कर देते हैं इसको, फोर थ्री ज़ा फोर वन ज़ा फोर फोर ज़ा, तो इक्वेशन हमारे पास आ गई फोर पी प्लस थ्री, तो पी हमारे पास क्या निकल के आया, माइनस सेवन आ गया, ठीक है। अब हमारे पास एक एक इक्वेशन थी x square p x plus q is equal to zero, क्योंकि इसके रूट्स इक्वल हैं तो इसका जो डिस्क्रिमिनेंट होगा वो क्या होगा, ज़ीरो होगा। अब डिस्क्रिमिनेंट किसके बराबर होता था, b square minus four a c is equal to zero. अगर इस इक्वेशन को हम कंपेयर करें, देखें तो क्वाड्रेटिक की जो जनरल फॉर्म होती है वो क्या होती है, ये होती है, ठीक है। अगर मैं कंपेयर करूँ तो यहाँ पे ए क्या है, वन है, बी क्या है, पी है, और सी क्या है हमारे यहाँ पर क्यू है। तो अगर हम यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो यह क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर माइनस फोर, ठीक, वन, और सी पे हमारा क्या आ जाएगा, क्यू। क्योंकि हम पी जानते हैं ऑलरेडी सेवन है तो ये हो जाएगा, स्क्वायर कर देंगे तो फोर्टी नाइन और ये हो जाएगा फोर क्यू, ठीक है। और क्यू हमारा हो जाएगा फोर्टी नाइन बाई, ठीक है, फोर्टी नाइन बाई हमारा फोर हो जाएगा। तो ये हमारा क्यू का ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब option number A is correct, ठीक है। तो आपको काफ़ी फास्ट करना है इस चीज़ को, ठीक। तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा, इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू हमें क्या कहता है, जो नेचुरल नंबर का सेट है वो क्लोज्ड नहीं होगा, किसके लिए नहीं होगा, ठीक है। अब एडिशन के लिए इसका मतलब, कहने का मतलब है कि अगर हम दो नेचुरल नंबर ले लें, एक एन वन और एक एन टू, ठीक है, ये बिलोंग करे हमारे नेचुरल नंबर से, तो अगर मैं इसको ऐड करूं तो ये इसमें नेचुरल नंबर में बिलोंग कर जाएगा, तो इसका मतलब ये क्लोज्ड होगा, ठीक है। आप पता है कि क्लोज्ड क्या होता है, ठीक।
अब, अब यही हमें चेक करना है कि एडिशन में ऐसा होता है कि नहीं। तो हमें पता है कि अगर दो नेचुरल नंबर को मैं ऐड करूंगा तो नेचुरल नंबर ही आएगा, मल्टीप्लाई करूंगा तब भी नेचुरल नंबर आएगा। आप सब्ट्रैक्शन की बात कर लेते हैं, एग्जांपल ले लेता हूं मैं, फोर और सेवन ये बिलोंग करते हैं किससे, एन से, नेचुरल नंबर से बिलोंग करता है। अगर मैं इसको सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ तो आंसर हमारा हो जा रहा है कितना, माइनस थ्री। अब माइनस थ्री क्या होता है, does not belongs to N. तो इसका मतलब जो कौन सा किसके अंडर में नेचुरल नंबर जो है किस ऑपरेशन के अंडर में क्लोज नहीं है वो है सब्ट्रैक्शन। तो ये क्वेश्चन नंबर टू भी यहीं पे कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, the number of real solution of the equation x, जो ये इक्वेशन दे रखी है वो किसके इक्वल होगा, मतलब, मतलब कहने का मतलब जो ये इक्वेशन दे रखी है इसके रियल सोल्यूशंस कितने आएंगे, जीरो, वन, टू या थ्री आएंगे, ये हमें चेक करना है। ठीक है, अब साफ साफ आपको दिख रहा है कि ये और ये चीज़ अगर कैंसिल कर देते हैं तो एक्स थ्री आ जा रहा है। ठीक है, सब सही है, कैंसिल कर देंगे, लेकिन यहाँ पे क्यों नहीं करेंगे जरा आप देखिए। एक्स अगर थ्री आ गया, अगर, अगर मैं यहाँ पे रख देता हूँ थ्री, ठीक है, तो ये नीचे क्या आ जाएगा जीरो और ये हो जाएगा इन्फिनिटी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो भी नंबर है अगर इसको डिवाइड करेंगे इन्फिनिटी से तो जीरो से करेंगे तो इन्फिनिटी आ जाएगा। अब एक्स में से अगर इन्फिनिटी माइनस हुआ तो इस right hand side left hand side भी इन्फिनिटी आ गया, राइट हैंड साइड भी इन्फिनिटी आ गया, और infinity is equal to infinity ये कोई अ, सही चीज़ नहीं है, रियल चीज़ नहीं है। ठीक है, तो इसका मतलब हम थ्री नहीं ले सकते। ठीक है, अब थ्री नहीं ले सकते तो बाकी सॉल्व करना हमारे लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है बिना सॉल्व करते हुए कि वो ज़ीरो इक्वेशंस आएगी। ठीक है, मतलब ज़ीरो सोल्यूशंस आएगा और हमारा इसका कोई सोल्यूशन हमको नहीं मिलेगा, रियल सोल्यूशन नहीं मिलेगा। बाकी सोल्यूशंस मिल सकते हैं पर रियल सोल्यूशन हमें एक भी नहीं मिलेगा। ठीक है, क्यों, आपको पता ही है कि अगर infinity is equal to infinity हो गया तो कोई रियल चीज़ नहीं है, तो यहाँ पर वो चीज़ नहीं होगी। तो क्वेश्चन नंबर थ्री भी यहीं पे कंप्लीट होता है। नंबर फोर क्या कह रहा है कि जो ये इंटीग्रल है, जो वैल्यू है इस इंटीग्रल की, वो किसके इक्वल होगी। ठीक है, ये इंटीग्रल हमें सॉल्व करना है तो ले लेते हैं I is equal to क्या हो जाएगा, माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू है ये, और ये इंटीग्रेशन हमारा जो है वो हो जाएगा cos x minus cos cube x, ठीक है, और ये डी एक्स। ठीक है, ये दिया हुआ है हमें। तो यहाँ पर हम सॉल्व करने देखते हैं तो माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू है। ठीक है, यहाँ पर हम कॉस एक्स कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा one minus cos square x, ठीक है, डी एक्स। फिर से यहाँ पे हो जाएगा हमारा माइनस पाई बाई टू से पाई, पाई बाई टू। ठीक है, अब यहाँ पे क्योंकि ये कॉस एक्स है और ये क्या हो जाएगा हमारा one minus cos square x क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है, डी एक्स। अब हम जानते हैं कि अगर यहाँ पे अंडर रूट एक्स स्क्वायर है, ठीक है, तो इसके बाहर एक्चुअली ये जाता है। ठीक है, ठीक, ये पर्टिकुलर चीज़ है एक जाती है, यही काफ़ी चीज़ हेल्पफुल करेगी इस क्वेश्चन को करने में। कैसे, अब देखो यहाँ पर तो इंटीग्रल अगर हम यहाँ पर ये बाहर चला गया अंडर रूट एक्स स्क्वायर अगर इसको देखें तो ये हो जाएगा हमारा साइन एक्स, ठीक है, integration minus pi by two से पाई बाई टू है, यहाँ पे साइन एक्स हमारा मॉड में चला गया और कॉस एक्स हमारा रूट में रह गया, ठीक है, डी एक्स। ठीक, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? अब हम जानते हैं एक फॉर्मूला है डेफिनेट इंटीग्रल का कि इंटीग्रल अगर माइनस ए से ए होगा और ये एफ एक्स डी एक्स होगा तो ये क्या हो जाएगा, two times zero to a हमारी जो है लिमिट हो जाएगी एफ एक्स डी एक्स। कब, जब एफ माइनस एक्स क्या हो जाएगा हमारा, एफ एक्स हो जाएगा, इवन फंक्शन हो जाएगा तब। ठीक है, अब यहाँ पे देखो जरा इवन फंक्शन है या नहीं। अब क्योंकि ये मॉड में लगा हुआ है तो हमें पता है कि साइन साइन माइनस एक्स क्या हो जाएगा हमारा, माइनस टाइम साइन एक्स हो जाता है, क्योंकि मॉड लगा है तो वो माइनस नहीं रहेगा तो ये भी हमारा पॉजिटिव आ जाएगा। और कॉस में तो हमारा क्या होता है, कॉस माइनस एक्स हमारा क्या हो जाता है, कॉस एक्स। तो इसके अकॉर्डिंगली हम देखें तो ये हमारा कैसा फंक्शन है, ये वाला डेफिनेट इंटीग्रल का रूल हमारे को फॉलो करेगा। ठीक है, तो हम क्या लिख सकते हैं, टू टाइम जीरो से पाई बाई टू हमारा ये, क्योंकि साइन एक्स, क्योंकि हम मॉड यूज़ कर चुके हैं तो अब मॉड हमारा नहीं रहा, sine x under root cos x d x हो जाएगा हमारा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम लेट कर लेते हैं कॉस एक्स को टी ले लेते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, हमारा हो जाएगा sine x d x minus d t हो जाएगा। ठीक है, तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ज़ीरो से पाई बाई टू नहीं होगा, क्योंकि अगर हम x यहाँ पर ज़ीरो रखते हैं तो हमारी जो लिमिट हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, t की, t हमारा क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक, और पाई बाई टू रखते हैं तो t की लिमिट हमारी ज़ीरो हो जाएगी। अब साइन एक्स डी एक्स की जगह माइनस डी टी अगर हम ले लेते हैं, ठीक, माइनस को बाहर कर देते हैं और ये हमारा अंडर रूट टी हो जाएगा। ठीक है, अगर इस पर्टिकुलर इंटीग्रल को हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस टू और ये पावर में हमारे हो जाएगा टी हाफ प्लस वन और यहाँ पे हाफ प्लस वन। ठीक है, ये हो गई। अब हमने यहाँ पे लिमिट लगा ली। अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो माइनस टू ज़ीरो से वन थ्री बाई टू। ठीक है, इसको मैं सॉल्व करूँगा तो फोर बाई थ्री आ गया आंसर। ठीक है, तो ये पर्टिकुलर हमें काफ़ी स्पीड अप में करना है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, तब आपको पता होना चाहिए। ठीक, तो ये हमारा जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, फोर बाई थ्री ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट इस फोर्थ पार्ट का। ठीक है, फोर बाई थ्री ऑप्शन आपके लिए ये करेक्ट हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंगली हमें ये चीज़ करनी है। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कह रहा है कि y हमारा ये हो जाएगा four sine square x minus cos two theta, then y किस इंटरवल में लाई करेगा। ठीक है, अब हमें पता है कि cos टू थीटा के बहुत सारे फॉर्मूला है, क्योंकि हमें वही वाला यूज़, अब यहाँ पे वही वाला यूज़ करना है जिसमें साइन मिल जाए, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी हमारे पास साइन है, तो हमारे काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा। फोर साइन स्क्वायर एक्स और cos minus cos two theta की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, one minus two sine square theta. ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, six sine square theta minus one. ठीक है, अब हम हम जानते हैं कि जो साइन थीटा है वो कहाँ से कहाँ रहता है, ठीक, माइनस वन से लेकर वन तक रहता है, भले ही थीटा कहीं भी बिलोंग करे यहाँ पे रियल नंबर में, ठीक है। तो ये जो है अब हमारा माइनस वन से लेकर वन के बीच में रहता है, हम जानते हैं, ठीक है। अगर हम स्क्वायर कर देते हैं, साइन स्क्वायर थीटा कर देते हैं, तो हमें को पता है कि कहाँ से कहाँ तक बिलोंग करेगा, ज़ीरो से लेकर वन तक बिलोंग करेगा, ठीक है। कैसे, जब स्क्वायर करेंगे तो वन माइनस वन का भी वन आएगा और वन का भी वन आ जाएगा। तो बाकी भी जितने नंबर करके अगर हम देखें तो इंटरवल हमारा जीरो से वन में बिलोंग करने लगेगा, ठीक है। अब जीरो से वन में ये बिलोंग करने लगेगा। अगर हम सिक्स साइन स्क्वायर थीटा को देखें तो हमारा क्या हो जाएगा, क्योंकि इस साइड जीरो है तो यहाँ जीरो ही रह जाएगा और यहाँ पर सिक्स आ जाएगा। अगर माइनस वन, क्योंकि हमें इस फॉर्म का लाना है, ठीक है, तो माइनस कर देते हैं तो six sine square theta minus one, तो ये हमारा हो जाएगा फाइव और ये हमारा क्या हो जाएगा माइनस वन। तो इसका मतलब six sine square theta minus one जो कि हमारा y है, और ये y के बारे में ही पूछ रहा था कि y इंटरवल कहाँ लाई करता है, तो वो माइनस वन से लेकर फाइव में लाई करता है, क्योंकि दोनों ही हमें लिए हुए हैं, जिसका मतलब ये क्लोज्ड इंटरवल है और ये ऑप्शन हमारे पास ये है ऑलरेडी, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारे लिए करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ भी यही ख़त्म होता है और इसी के साथ आज का भी वीडियो लेक्चर यहीं पे एंड होता है।